नमस्कार, आप देख रहे हैं VIRAT 24 NEWS, मैं स्वाति। अगली खबर है मध्य प्रदेश के रीवा जिले के SEMARIYA क्षेत्र की, जहां बकिया बराज नहर में धकेली गई 60 गायों को गौ सेवकों ने रात भर पानी में 25 किलोमीटर चल कर के रेस्क्यू के बाद बाहर निकाला है। पुलिस और स्थानीय प्रशासन के सहयोग से गौवंश की जान बचाई गई है। इस दौरान रेस्क्यू टीम को आसपास के ग्रामीणों ने लठ लेकर पहुंची और विरोध किया, जिसके चलते विवाद की स्थिति निर्मित हुई, लेकिन पुलिस प्रशासन ने संभाला है। इसके बावजूद दोषियों को पुलिस चिन्हित नहीं कर पाई, जिसके चलते एफआईआर दर्ज नहीं की गई है। दरअसल मामला सतना रीवा से होते हुए बीड़ा SEMARIYA क्षेत्र से निकलने वाली पीएससी पावर प्लांट में बिजली सप्लाई करने वाली बकिया बैराज नहर का है, जहां धकेले गए 50 से अधिक गोवंशों को सुरक्षित रेस्क्यू कर लिया गया है। जानकारी के अनुसार अभी भी कुछ घायल गोवंश फंसे हुए हैं, जिन्हें रेस्क्यू किए जाने का प्रयास चल रहा है। टीएससी पावर प्लांट सिरमौर में कार्य करने वाले कर्मचारी चंद्रभूषण तिवारी के माध्यम से सामाजिक कार्यकर्ता शिवानंद द्विवेदी को सूचना दी गई, जिसमें बकिया बराज नहर में बीड़ा और बरो के बीच धकेले गए लगभग 50 की संख्या में गोवंश को रेस्क्यू किए जाने के लिए सहायता चाही गई थी। इसके बाद सोशल एक्टिविस्ट के द्वारा मामले को मीडिया में सर्कुलेट करते हुए जिला कलेक्टर रीवा मनोज पुष्प एवं पुलिस अधीक्षक नवनीत भसीन को व्हाट्सएप के माध्यम से सूचना प्रेषित की गई और कार्यवाही की मांग की गई। मामले की जानकारी गोवंशों और पशुओं के अधिकार के लिए कार्य करने वाले कई संगठनों को भेज दिए गए। इसके बाद मामले की गंभीरता को देखते हुए पूरे देश भर में विभिन्न संगठन एक्टिव हो गए। 29 सितंबर को रात 11 बजे से ही रेस्क्यू ऑपरेशन प्रारंभ हो गया। मामले की जानकारी रीवा शहर में पशुओं और बेसहारा कुत्तों के लिए कार्य करने वाली animal right activist Rupa Dwivedi को मिली, तो उन्होंने सामाजिक कार्यकर्ता शिवानंद द्विवेदी से संपर्क कर लोकेशन की जानकारी ली। शिवानंद द्विवेदी ने मामले की जानकारी रूपा को बताते हुए टीएससी पावर प्लांट में कार्य करने वाले कर्मचारी चंद्रभूषण तिवारी एवं अन्य मदद संबंधी जानकारी उपलब्ध कराई। प्राप्त जानकारी के अनुसार सिरमौर एसडीओपी पुलिस नवीन तिवारी के सहयोग से मौके पर पीएससी पावर प्लांट के कर्मचारियों एवं पशुओं के अधिकार के लिए कार्य करने वाले कार्यकर्ताओं रूपा द्विवेदी सिंह, ब्रिजेंद्र पांडे, कान्हा पांडे, प्रिंस मिश्रा, देवेश द्विवेदी एवं अटल गो सेवा संस्थान शहडोल के कार्यकर्ताओं आदि ने मौके पर रहते हुए रात में लगभग 25 किलोमीटर नहर के भीतर उतरकर गोवंश को हाँकते हुए मुख्य द्वार पर लाए और सुबह 30 सितंबर को गोवंश को बाहर रेस्क्यू किया गया। प्राप्त जानकारी के अनुसार बताया गया है कि स्वास्थ्य और चलने योग्य गोवंश को तो हाँकते हुए मुख्य गेट पर लाकर बकिया बराज नहर से बाहर निकाला गया, लेकिन अभी भी 3 ऐसे गोवंश हैं जो चलने फिरने में असमर्थ हैं और घायल हैं, अभी भी फंसे हुए हैं। बताया जाता है कि स्थिति तब भयानक हो गई जब गोवंशों को बाहर निकालते समय दर्जनों ग्रामीणों ने इसका विरोध किया, इससे जाहिर है कि इन्हीं ग्रामीणों के द्वारा गोवंशों को बकिया बराज नहर के अंदर धकेला गया होगा। इन ग्रामीणों का तर्क था, यह गोवंश हमारी खेती को नुकसान करते हैं, इसलिए हम इन्हें बाहर नहीं निकलने देंगे। बताया गया कि रेस्क्यू टीम ने उपस्थित कार्यकर्ताओं के साथ ग्रामीणों ने गाली गलौज और बदसलूकी भी की है, लेकिन उपस्थित पुलिस वालों ने मामले को संभालते हुए गोवंशों को सुरक्षित बाहर निकलवाया है। पुलिस अभी भी इस घृणित कार्य में संलिप्त आपराधिक तत्वों के विरुद्ध कार्यवाही कर पाने में असमर्थ रही है। इस अपराध को कार्य करने वाले असामाजिक तत्वों पर कोई भी दर्ज नहीं की गई है। हालांकि सामाजिक कार्यकर्ता शिवानंद द्विवेदी ने कहा है कि पूरे मामले में आरोपियों को चिन्हित करते हुए मध्य प्रदेश गोवंश वध प्रतिषेध अधिनियम 2004, पशु क्रूरता निवारण अधिनियम 1960 की धारा 11 एवं भारतीय दंड संहिता की धारा 429 की धाराओं के तहत अपराध पंजीबद्ध किया जाकर कार्यवाही की जानी चाहिए।
आप तेजी से दौड़ा दो, निकल आएंगे। यो सुपर यार, गुड। मा नहीं, ये क्या कह रहे हैं, बस सामने हो जाएगी, वीडियो ले लो बस सबके पास।
ये गौ माता यहाँ से मुक्त हो गई और इसमें बहुत सारी गायों में टैग लगा हुआ, लेकिन ग्रामीण वासी इसकी कंप्लेन नहीं करेंगे कि इसकी इनकी टैग निकाले और ये टैग किसके हैं, ये इसका ऑनर का पता लगाया जाए, उनके ऊपर कार्रवाई हो। लेकिन अब अभी एक बार निकली, अब ये कहाँ ले जाएंगे, अब ये लोग बोल रहे हैं कि हम यहाँ नहीं रहने देंगे। इससे पुलिस प्रशासन पर्याप्त पहुँचे हैं, लेकिन वही ग्रामीणों वाला भाषा ही चल रही है, यहाँ ग्रामीणों की भाषा बोली जा रही है। शासन प्रशासन नहीं तो कल ही गाय मुक्त हो जाती हमारी। लगभग 12 घंटे की रात इन्होंने बिताई पानी में। ये इधर आ जाए, इधर आ जाए, नहीं गिर जाएंगे, गिर जाएंगे, गिर जाएंगे। कुछ लंगड़ भी हो गई हैं।
वो टैग सब टैग वाले, तीन टैग, वो ब्लैक वाले के भी टैग है, इसके भी टैग है, उसके भी टैग है।